नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोलर पावर प्लांट के बारे में। कोल इंडिया लिमिटेड, जो भारत में 80 परसेंट से ज़्यादा कोयले का उत्पादन करता है, उन्होंने एक प्रपोजल रखा Chattisgarh में एस के सामने, साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड के सामने, कि आप जो है कम से कम 100 मेगावाट का सोलर प्रोजेक्ट तैयार करें। तो फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में देखने वाले हैं कि कोल इंडिया लिमिटेड को ये क्यों प्रपोजल रखना पड़ा, क्योंकि भारत में सबसे ज़्यादा जो बिजली बनती है वो कोयले से ही बनती है। तो फ्रेंड्स, हम इस वीडियो में देखेंगे कि भारत में टोटल अभी इलेक्ट्रिसिटी उत्पादन कितना होता है, कितना अगला टारगेट रखा गया है, इसके अलावा जो है फॉसिल फ्यूल से मतलब कि कोयले से कितनी एनर्जी बनती है, इसके अलावा रिन्यूएबल एनर्जी से कितनी बिजली बनाई जा रही है। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखेंगे कि भारत में कितने कितने प्रकार से जो है बिजली का उत्पादन होता है। तो सब कुछ जानने के लिए देखते रहिए हमारे इस वीडियो को लास्ट तक। जैसा कि आप देख सकते हैं कि 8 नवंबर सन 2019 का जो है ये आर्टिकल है टाइम्स ऑफ इंडिया का। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें भारत में रिन्यूएबल एनर्जी की, तो रिन्यूएबल एनर्जी से जो है 17.3 परसेंट बिजली का उत्पादन होता है। इसके अलावा फॉसिल्स एनर्जी से 79.8 परसेंट जो है वो बिजली का उत्पादन होता है। रिन्यूएबल एनर्जी में अगर हम बात करें तो सबसे पहले हमारा आता है सोलर सिस्टम, इसके अलावा विंड एनर्जी और यूरेनियम। फ्रेंड्स, इससे जो है बिजली अधिकतर बनाई जा सकती है। अगर हम बात करें भारत की, तो भारत जो है वर्ल्ड में तीसरे नंबर पर है इलेक्ट्रिसिटी उत्पादन में। पहले नंबर पर है चाइना, दूसरे नंबर पर है यूएस और भारत तीसरे नंबर पर। इसके बाद रसिया, जापान, जर्मनी आदि स्टेट हैं। तो फ्रेंड्स, अगर हम बात करें टोटल भारत में बनने वाली बिजली की, तो सबसे ज़्यादा कोयले से बिजली बनती है, सेकेंड नंबर पे है हाइड्रो, तीसरे नंबर पे है विंड और चौथे नंबर पे जो है वो है हमारा सोलर पावर प्लांट। फ्रेंड्स, ये जो आर्टिकल है, जैसा कि आप देख सकते हैं कि Coal India Limited has invited bids from developer 100 megawatt solar power plant in Chhattisgarh. Chhattisgarh को जो है वो 100 मेगावाट का सोलर पावर प्लांट बनाने के लिए कहा गया है। कोल इंडिया लिमिटेड की एक सब्सिडरी है साउथ ईस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड। अगर हम बात करें इसके कोल बिजली के कंजप्शन की, तो 850 मिलियन यूनिट जो है ये साल में खर्च कर लेती है बिजली। तो फ्रेंड्स, इसको जो है 100 मेगावाट का टारगेट दिया गया है कि आप जो है 100 मेगावाट बिजली सोलर पावर प्लांट से बनाएं। इसके अलावा जो है आप कोयले से भी बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें रिन्यूएबल एनर्जी के टारगेट की, तो रिन्यूएबल एनर्जी का टारगेट जो है वो रखा गया है 55 परसेंट तक 2030 तक।
इसके अलावा जो है 2022 तक का टारगेट रखा गया है कि भारत को 200 गीगावाट बिजली जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी से बनानी है 2022 तक। जैसा कि आप आर्टिकल्स में पढ़ सकते हैं, this is a part of Indian plans emerge a net zero energy company an entity that generate own green power. Green power के माध्यम से जो है आपको बिजली जनरेट करनी है। जैसा ग्रीन पावर में मेनली जो आता है हमारा सोलर प्रोजेक्ट। फ्रेंड्स, अगर सोलर प्रोजेक्ट की बात करें तो ये एक ऐसा प्लांट है जिसको एक बार बिठाने के बाद हमें कभी जो है इसके तरफ पलट के देखना नहीं पड़ता है। अगर हम बात करें फ्रेंड्स कोयले से बनने वाली बिजली की, तो कोयले से जो टोटल बिजली बनती है भारत में वो बनती है छप्पन दशमलव एक परसेंट। जो टोटल मेगावाट में हम देख सकते हैं कि दो लाख तीन हज़ार नौ सौ चौवन दशमलव पाँच मेगावाट है। इसके अलावा लार्ज हाइड्रो से जो भारत में बिजली बनती है वो बनती है साढ़े बारह परसेंट। स्मॉल हाइड्रो से जो बनती है one point three percent. Wind power से जो बनती है वो है टेन पॉइंट टू परसेंट और सोलर पावर प्लांट से जो बिजली बनती है वो बनती है एट पॉइंट सिक्स परसेंट। इसके अलावा बायोमास, न्यूक्लियर, डीजल इसके माध्यम से भी जो है वो बिजली बनाई जाती है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हैं कि कोल इंडिया लिमिटेड जो है ये बिजली में सबसे ज़्यादा सहयोग देता है। इसके अलावा जो भारत का जो टोटल टारगेट रखा गया है कि इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन कितना है, तो 4.5 बिलियन यूनिट तक जो है वो कंजप्शन का टारगेट है। इसमें जो है 3000 मेगावाट का टारगेट कोल इंडिया लिमिटेड को दिया गया है। कोल इंडिया लिमिटेड के साथ NLC, Neyveli Lignite Corporation of India Limited जो तमिलनाडु में कोयले का उत्पादन करती है, उन्हें भी साथ में टारगेट दिया गया है। इसके अलावा जो है ये कंपनियां 2000 मेगावाट तक कोयले से भी बिजली बना सकती है, बट इन्हें 3000 मेगावाट बिजली जो है वो अपने सोलर पावर प्लांट के माध्यम से बनाना है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि मेजर पावर प्लांट इंडिया में कौन सा है, तो एनटीपीसी का पावर प्लांट है जो भारत में सबसे बड़ा पावर प्लांट है, जो विंध्याचल में स्थित है, मध्य प्रदेश के सिंगरौली में। फ्रेंड्स, ये जो है पावर प्लांट सबसे बड़ा पावर प्लांट है, जिसमें 4760 मेगावाट जो है बिजली का उत्पादन होता है। इसके अलावा मुंद्रा है गुजरात में, जहां 4620 मेगावाट तक उत्पादन होता है बिजली का। ये जो है वो कच्छ ज़िले में है। जैसा कि आप देख सकते हैं, India one country with largest production energy renewable source. इसका टारगेट रखा गया है कि पचपन परसेंट जो है हमें 2030 तक बिजली बनानी है सोलर पावर प्लांट के माध्यम से या अदर जो रिन्यूएबल एनर्जी है उसके माध्यम से। अगर हम बात करें टॉप सोलर पावर प्लांट की, तो दुनिया में सबसे पहले नंबर पे है चाइना, जिसमें आप देख सकते हैं यांची सोलर पार्क। इसमें जो है 820 मेगावाट का यह प्लांट है जो 2016 में टारगेट बन के तैयार हुआ। इसके अलावा जो है दूसरे नंबर पे वो भी चाइना है। इंडिया जो है वह है चौथे नंबर पे। इंडिया में सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट है, वो है जैसा कि आप देख सकते हैं अदानी कंपनी का तमिलनाडु में। इसकी जो कैपेसिटी है, वो है 648 मेगावाट की। इसके बाद जो है वो अमेरिका, मैक्सिको, अदर स्टेट है। फ्रेंड्स, अगर हम बात करें कि भारत में जो कंपनियां हैं तो टाटा पावर प्लांट जो सबसे बड़ा है, ये सोलर पावर प्लांट में साथ देता है। इसके अलावा भारत में तेरह स्टेट में जो है सोलर पावर प्लांट का काम चल रहा है और लगभग जो इंस्टॉल कैपेसिटी है वो 1.5 गीगावाट की है। इसके अलावा फ्रेंड्स 50-50 का टारगेट दिया गया है एनएलसी और सीआईएल को। इसके साथ जो है एमओयू साइन किया गया है। फ्रेंड्स, एमओयू की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। जब किसी भी कंपनी की दूसरी कंपनी से फर्स्ट स्टेज में जो बात होती है उसको बोलते हैं एमओयू, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग। इनको जो टारगेट दिया गया है वो 50-50 का है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जीरो इमिशन एनर्जी का जो टारगेट है वो मिनिस्ट्री ऑफ कोल के तरफ से दिया गया है। इसके अलावा जो मिनिस्ट्री ऑफ रिन्यूएबल एनर्जी है उनके तरफ से भी यह टारगेट दिया गया है। फ्रेंड्स, अगर प्राइवेट और गवर्नमेंट कंपनी की बात करें तो प्राइवेट जो कंपनियां भारत में बनाती हैं वो 46 परसेंट बिजली बनाती है। इसके अलावा जो गवर्नमेंट सेक्टर है वहाँ से चौवन परसेंट हमें बिजली उत्पादन होता है। फ्रेंड्स, भारत में जो टॉप कंपनियां हैं जो रिन्यूएबल एनर्जी में साथ देती हैं या थर्मल एनर्जी में जो है वह है टाटा, रिलायंस और इसके अलावा जो गवर्नमेंट कंपनी हमारी एनटीपीसी। फ्रेंड्स, दो 2022 तक जो है वो 200 गीगावाट का टारगेट रखा गया है। अगर अभी बात करें तो अभी भारत में जो है लगभग तिरासी हज़ार मेगावाट बिजली का उत्पादन जो है रिन्यूएबल एनर्जी से होता है, जिसको हम क्लीन एनर्जी कह सकते हैं। इसके अलावा जो है 175 गीगावाट का टारगेट 2022 तक रखा गया है। फ्रेंड्स, अगर बात करें कोल इंडिया लिमिटेड में ये जो टारगेट दिया गया है कि लगभग पंद्रह हज़ार एकड़ में जो है इनको ये टारगेट फैलाना है। पंद्रह हज़ार जो ज़मीन है वो बंजर ज़मीन है, उसको लेके इसमें जो खर्चा आएगा वो आएगा लगभग बारह हज़ार करोड़ का। फ्रेंड्स, ये खर्चा बहुत ज़्यादा है। अगर हम बात करें सोलर पावर प्लांट की तो इसमें जो खर्चा आता है एक मेगावाट बिजली बनाने में वो आता है लगभग चार से पाँच करोड़ रुपए। लगभग चार से पाँच करोड़ रुपए जो है एक मेगावाट बिजली उत्पादन करने में इतना खर्चा आता है। यह जो खर्चा है वो एक ही बार करना पड़ता है। इसके बाद जो है आप बिजली का यूज़ सालों साल तक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर पावर प्लांट की बात करें तो जो सोलर पावर प्लांट है इसको आप कहीं भी बिठा सकते हैं। जैसे कि आपके पास बंजर ज़मीन है तो वहाँ पर भी इसको बिठाला जा सकता है। इसके अलावा जो तालाब है, तालाब के ऊपर भी जो है इसका यूज किया जा सकता है। अगर हम बात करें फ्रेंड्स कि जो टोटल बिजली का जो टारगेट रखा गया है वो रखा गया है 4.5 बिलियन यूनिट का।
अभी जो भारत में जो जनरेट होता है, लगभग 1160 बिलियन यूनिट जो है, वो भारत में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है, जिसमें जो हमारा कोल इंडिया से जो निकलने वाला कोल है, उसका सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है कि कोयले से जो है लगभग पैंसठ परसेंट तक बिजली बनाई जाती है अभी भारत में। फ्रेंड्स, इसके अलावा जो है, कोयले के अलावा हाइड्रो पावर प्लांट पे भी यह भी एक बहुत ही अच्छा सोर्स है, इस पर भी ध्यान दिया जा सकता है। तो हमारी जो गवर्नमेंट है, उन्होंने टारगेट रखा है कि लगभग 2022 तक जो है, लगभग 200 गीगावाट का बिजली उत्पादन जो है, हम रिन्यूएबल एनर्जी से कर पाए। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपका कोई भी एक्सक्यूज है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताएँ कि यह जो स्टेप है वो गवर्नमेंट ने सही उठाया है या गलत। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर हमारा यह वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। Thank you friends, thanks for watching.